गुड मोर्निंग बालको तोरण आठ गुजिराती विश्रैनी अंदर आपने लेसन नमबर 12 रावन दू मिथ्या अभिमान आपने अगाव बे वीडियो मां जोयूं हवे आजे आपने पेज नमबर 16 पारनों त्रीजु पेज जोयूंए तो अगावना विडियो मां जन्नक राजाये पताने पुत्री सिताना स्वयम वर्व मांटे खणा बदा राजाओने आमंत्रों आपियूतु आ स्वयम वर्व मां भागले वा लंकानुरारा रावन पन आवे छे अने ए श्रिव धनुष्यने तोडवा मांटे उचकवा मांटे चहिरयो छे सिताना मन्नी अंदर एवी बिक छे के जो आ रावन छे शक्तिशाली छे जो ए श्रिव धनुष्य यानी त्रम्बक ए उचक्षे तो ए ने एनी साथे लगन करवा पडशे मांटे भगवान श्रिव ने उमियानी पार्वती ने प्रार्थना करे छे के है इश्वर आछे ए धनुष्य उचकी नाशके त्या सुधी आपड़े जोयू। करी विकट द्रश्टी धनुष्य पर ठायू गवरवते एवा समय श्री राम छे ए सिताना मन्नी आचिन्ता जोय अने ए वेधक द्रश्टी ए धनुष्य उपर करे छे अने ठायू गवरवते एवा समय दनुष्य चे एक दम खुब हैवी वज़ंदार बनी जाय छे रावणे आवी बाथ मारी विश करशु जयाय। अने एवा समय दिमे दिमे रावण छे एवा त्रमबक सुधी पहुची जाय छे अने पोताना वीश दस माथा अने वीश हाथ वड़े ए धनुष्य अने उपाडवानों प्रयत्न करे छे। पण लेश मात्रे हले नही ते घणो भार त्रमबक माई। एवा समय ए पोताना वीश हाथो थी। एवुचकवानों प्रयत्न करे छे। पाण धनुष्य उचकातू नथी एक दम भारे थाई जाय छे। एसेज जे पाण हलतू लेश हाले निशेज पण हलतू नथी औनी त्रमबक नी अंदर घणो भार थाय जाय छे। तदा थायो निस्तेज रामण स्पर्षता शीर जाब। एवा समय शीर जाब। एटले शीव धनुष्य ने एस्पर्षे छे अडे छे। तो एक दम निस्तेज थाई जाय छे। एटले आम शीव धनुष्य पोते उचकी नाथी शक्तो एटलू बदू ए भारे थाय गिववई छे के एने ती हलतू पण नाथी एम। त्यारे ए रामण छे ए जंखवाणू पड़ी जाय छे। एक दम वजनवाणू जे शीव धनुष्य छे। ए एने अडवा जाय त्या हलतू नाथी एटले ए जंखवाणू थाई जाय छे। हला व्यू हाले नही त्यारे पाम्यो मनत्परी तार। ए पते एने हलावाणू प्रयत्न करे छे। पर ए हलतू नाथी त्यारे ए मननी अंदर संताप पामे छे। एकदम दुखी थाई छे। पछे अधरपीसे दन्त रिसे रक्तलो जन क्रोध। एवा पछी रावाणे एकदम एने गुस्वावे छे। एकदम गुस्वावे छे अने दाथ पीसे चे ने आक लाल लाल थाई जाई छे। दनुष्य ते तव उपडिय। गणु जोर करी ने जोड्राम एकदम एने खुब बल करी अने दनुष्य ने उपडि लिदू। दनुष्य तव उपडिय। गणु जोर करी ने जोड्राम एकदम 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 आई दनुष्य ने उपडिय। बराबर पेले तो अल्तू नातू पर खूब बढ़ पड़ू एटले एट थोड़ू कुछ काड़ू एम उचू काईरू अने परस्वेद चाल्यों अंग ती अंग अटले शरीर एना शरीर आकू परसेवे रेव जेव थाई ग्यू एम गणो श्वास चड़ियो शूर ने थायू मन गणू अभिमान अने एक दम एने श्वास चड़ियो खूब जोर काईरू एटले एने श्वास चड़ियो अने तेने मनमा गणू अभिमान बराबर एने मनने एंदार एने अभिमान थेई गिए आहा में तो एने उचकी लीदुयें उबू कैरू जव धनुष्यने अती बल करी महा काई बराबर आ एक दम तकात वालों दस माथा वालों वीशात वालों एने आ धनुष्यने बहु बल करी बहु जोर करी अने उचु कैरू ए उबू कैरू जव धनुष्यने अती बल करी महा काई आवा महा काई शरीरती ने खूब बल करी अने धनुष्यने जेवू उचकियू करूमा है ती लथडियू तदा तव पड़ियो रामन राई एने खूब बल करी ने ए धनुष्यने उचकियू तव ए धनुष्य सूतियू हाथ माथी पड़ियू करूमा है ती लथडियू एना हाथ माथी ए धनुष्य छे इसूतियू पड़ियू पड़ियू तव पड़ियो रावन राय अने एनी साथे रावन पण भॉय एटले के जमीन पर पड़ियू प्रुत्वी उपर पड़ियो दश मूख थयो पूर्ण प्रहार दश मूख एकले दस माथा वालो रावन चे ए तर्दी उपर प्रुत्वी उपर जमीन उपर भुमी उपर भॉय उपर पड़ियू थयो पूर्ण प्रहार अने तेनी उपर धनुष्य पड़ियू अने रावन निजे दबाय गयो तेनी उपर पड़ियू त्रम्बक चम्पायो तेनी वार शुके चे के निजे ए पड़ियू अने एनी उपर त्रम्बक चेटले धनुष्य चे ए पड़ियू अने धनुष्य निजे ए पोते दबाय गयो ते भड़ाको सबलो थयो गणी उडी रजते ठार अने ए जीवो रावन दस माथा ने विश्वो हात वालो जमीनुपर पड़ियो एटले जोरदार धड़ाको थयो बराबर एकदम अवा जायवो औने आजू बाजू छे ए दूल उडवा मंडी बराबर छे रुदीर चाल्यू मुख थकी कच्चर थयो निरदार एणा मोठा माथी लोई निकलवा मैंडियू अने ए एनी नीचे दबाए गयो एने वागी गयो बराबार चाने घवाई गयो होई एवू थयू एनि नीचे पैडियू एले नीचे दबाई गयो एने वाग्यू एम कहेछे ते भडा को सबडो थयो कणी उडी रजते ठार रुदीर चालियू मुख थकी कचर थयो निरधार एनिचे छाने ये दबाई गयो होई एने मोडा माथी लोई निकडवा लाग्यू तो आजे आपणे आईया सुदी राखिये छिये आने बज्जा बीचा बीडियो नी अंदर आपणे आले सन्या अगण जोई ए जय हिन